तो हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं पीटेट का जो एक्सपेक्टेड कट आफ 2021 को जाने वाला है ठीक है बाकि आइंसर की के लिए आप हमारे दूसरे वीडियो को देख सकते हो जो हमारे चैनल पर उप सारे सब्जेक्ट के सेक्शन के आइंसर की वहाँ पर आपको मिल जाएंगे बाकी बात रही एक एक्सपेक्टेड कट आफ की तो उसमें वह हम डिसकस करने वाले हैं तो फ्रेंड्स पहले मैं बेसिक बता दे रहा हूं कि बेसिक कितना गया था आविदन कितना था लास्ट ड देख पारे होंगे डिस्प्ले पर मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस साल 2021 में जो टोटल अप्लिकेशन गए हैं वह पांच लाग च्यालिस हजार अप्लिकेशन टोटल गए हैं ठीक हैं अन्तिम्तिती क्या थी अन्तिम्तिती थी 20 अप्लिकेशन का आपको पता ही होगा यादी होगा अब फिर से बात करने फूल फॉर्म लगबग मैंने बताया पांच लाग च्यालिस हजार मतलब मान लिजए साड़े पांच लाग क्या सपस एक्जाम कितनों ने दिया है एक्जाम पांच लाग तीस हजार स्टुटेंट ने दिया है कितने टोटल सीट हैं जो जिस पर यह अप्लिकेशन चल रहा है एक लाग तीस जार स्टुट पर चल रहा है ठीक है और टोटल कितने कॉलेज़ें वो 908 कॉलेज है ठीक है अब क्या करना है हम पिछले साल का भी देख लेते हैं पिछले साल कितना आवेदन गया था चार लाग असी हजार 926 आवेदन बिएट सिकेंड यर कंडिडेट के लिए 327,270 अप्लिकेशन और बिएट 4 यर उमिद्वार के लिए कितना गया था एक लाग तीरपन 1696 अप्लिकेशन ठीक है यह तो मैंने आपको अप्लिकेशन और डेट वगरे के डिटेल बता दिया जो बेसिक थे अब हम बात करेंगे 2020 और 2020 का कटओस कितना था और 2021 का एक्सपैक्टेट कटफ कितना हो सकता ठीक है अभी क्या है कटओफ 2020 का मैं मेल वालों के पहले बताओंगा उसके बाद फिमेल वालों का कितना गया था तो cutoff 2020 में mail के लिए general का गया था 365 plus OBC का गया था 340 plus MBC का गया था 330 plus EWS का गया था 345 plus SC का गया था 270 plus ST का गया था 292 plus Disable जो थे वों का गया था 290 plus और X servicemen वालों का भी 290 plus गया था ये किसका था ये mail वालों का था 2020 का अब हम 2020 के female का देखेंगे cutoff कितना गया था General वालों का 340 plus OBC का 320 plus MBC का 310 plus SC का 260 plus ST का 282 plus Disable जो थे उनका 260 plus और X servicemen 255 plus ये female वालों का था तो आप चाहो तो ऐसे display पे देखके compare भी कर सकते हो कि कितना अंतर था ये तो 2020 के male और female का cutoff हो गया हम अब क्या गरेंगे 2020 का cutoff जो है उस subject wise भी देख लेंगे ठीके तो 2020 का subject wise cutoff General वालों का Science में कितना गया था 405 Arts में कितना गया था 390 OBC में कितना गया था 395 Arts में 378 EWS वालों का Science में 390 Arts में 370 SC वालों का Science में 370 Arts में 360 ST वालों का 355 Science में और 345 Arts में यह total detail जो अभी तक मैं बताया हूँ यह 2020 का है ठीक है जो last year आपका गुजर चुका है अब यहार बात कर लेते हैं हम PTA का expected cutoff जो एक्जाम अभी हुआ है 8 सितंबर को उसका expected cutoff कितना जा सकता है ठीक है आप तो देखी रहे हो डिस्प्ले पे दिख रहा है expected cutoff में आपको बता देता हूँ कितना जा सकता है लगबग देखे सबजेक्ट वाइज मैं इसमें बता दिया हूँ जनरल वालो का जो है science में 410 ब्लस जा सकता है arts का 395 प्लस ठीक है OBC का science में 400 प्लस arts में 380 प्लस EWS का science में 395 प्लस arts में 380 प्लस SC वालो का science में 380 प्लस arts में 370 प्लस ST का Science में 370 प्लस और Arts में 355 प्लस तो दोस्तों उम्मीद है यार इतना आप देखने बाद Compare भी कर सकते हो Last year का क्या situation था? इस year का क्या situation है? Cut off देखो questions थोड़े hard आये थे ये भी ना सोचे कि आप की बहुत ज़्यादा लो जाएगा cut off तो ये तो पूरी डिटेल थी 2021 का तो expected cut off आप को बता दिया आप अपना score इस हिसाब से चेक कर सकते हो कितना आपका safe score जा सकता है क्या सही गया है paper की base पे गया है कितना आ सकता है आपका scoring कितना हो रहा है safe score पे हो आप की नहीं हो वो आप इस cut off के जड़िए एक बार अंदाजा लगा सकते हो बाकियार answer की कि अगर बात होई अगर answer की आपने अभी तक मिलाया नहीं है तो हमारे other videos को देख लो जो channel पे upload हो चुके है हर एक subject का separate videos आपको मिल जाएगा चाहिए वो हिंदी हो चाहिए वो सिछड़ बिरूची हो चाहिए वो reasoning हो चाहिए वो English हो ठीक है सारे case आपको separate videos मिल जाएगे answer की answer की का बाकियार अब मिलते हैं आप से हम next video में नए topic के साथ में तब तक के लिए bye bye take care love you all जैहिंद जैभारत thank you